नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल MKGYAN. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको Indian Military Academy की जो वैकेंसी निकली है बहुत भारी पदों में, उस वीडियो में इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी वैकेंसी निकली है और आप इसको कैसे कैसे इसे भर सकते हो। दसवीं और बारहवीं पास के दोस्तों परमानेंट जॉब है, सारी बातें इसमें कवर अप करूँगा, एज लिमिट की, सिलेक्शन प्रोसेस, फीस और सिलेबस का। तो वीडियो में शुरू से लेकर आज तक जरूर बने रहे दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हो जो ये एम्प्लॉयमेंट नोटिस में लिखा हुआ है बीस नवंबर और छब्बीस नवंबर के जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ है उसमें लिखा हुआ है दोस्तों। दोस्तों ये भर्ती दो महीने पहले ही निकल चुकी थी, मगर एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में इसका जो था नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ था, इसलिए ये नहीं ऑफलाइन भरे जा रहे थे। मगर अब बीस नवंबर से आप इसको भर सकते हो दोस्तों, क्योंकि बीस नवंबर और छब्बीस नवंबर के दो हज़ार इक्कीस एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में ये नोटिस आ चुका है दोस्तों। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे दोस्तों, एम्प्लॉयमेंट नोटिस जो है आ चुका है, I M A में आ चुका है दोस्तों। Indian Military Academy में आप जो है इसे बहुत सी जो है पोस्ट निकली हुई है, तो मैं पोस्ट के बारे में आपको अब बता देता हूँ दोस्तों। सबसे पहले है कुक स्पेशल की, जो इसका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए मैट्रिक पास चाहिए और must be knowledge of Indian cooking and proficiency, मतलब नॉलेज होनी चाहिए इंडियन कुकिंग्स की। साथ में दूसरी जो वैकेंसी है कुक I T की निकली है, इसमें भी मैट्रिक पास होना चाहिए और इसमें भी मस्ट बी नॉलेज जो है कुकिंग इंडियन की प्रोफेशनल होनी चाहिए दोस्तों। फिर है एम टी ड्राइवर की, जिसमें मैट्रिकुलर पास होना चाहिए दोस्तों और must be half driving licence, heavy vehicles का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और साथ में आपको टू ईयर की एक्सपीरियंस चाहिए दोस्तों ड्राइविंग में। और उसके बाद जो है बूट मेकर, बूट रिपेयरिंग की, इसमें भी मैट्रिकुलर पास चाहिए आपको और should be able to carry all the जो नॉलेज होनी चाहिए उस चीज़ की दोस्तों। और एल डी सी की लिख लिया दोस्तों, लोअर डिवीजन क्लर्क की ट्वेल्थ पास चाहिए। ट्वेल्थ पास के साथ साथ इसमें इंग्लिश टाइपिंग आपको पैंतीस पर पैंतीस वर्ड पर मिनट चाहिए दोस्तों कंप्यूटर में, और या तो हिंदी की तीस वर्ड पर मिनट चाहिए ऑन कंप्यूटर। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसमें एल डी सी के बाद जो है मशाल की जो है मल्टीपल पास चाहिए दोस्तों। और डिज़ायर में चाहिए one year experience in trend. Desire मतलब आपको अगर है एक्सपीरियंस तो भी आप भर सकते हो, नहीं है तो भी भर सकते हो। उसके बाद जो आप देख सकते हो वेटर की भी आपको टेंथ पास चाहिए और एक्सपीरियंस चाहिए वन ईयर का। उसके बाद जो है फायरमैन में भी आपको जो है मैट्रिकुलर पास यानी कि टेंथ पास, साथ में ड्यूटी ऑफ जो देख सकते हो आपके स्क्रीन में एम टी एस सफाई वाला में भी आपको मैट्रिकल टेंथ पास चाहिए। डिज़ायर में आपको एक्सपीरियंस है तो चलेगा, नहीं तो आप उसमें भर सकते हो फ्रेशर भी टेंथ पास वाले। उसके बाद आप देख सकते हो ग्राउंड मैन की भी जो है ग्राउंड मैन की मल्टीकल टेंथ पास चाहिए, साथ में मस्ट ड्यूटीज़ ऑफ गवर्नमेंट ग्राउंडमैन की जो है आपको थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद जो है जीसी ऑर्डिनरी की जो टेंथ पास चाहिए दोस्तों, इसमें सिर्फ और सिर्फ टेंथ पास। एमटीएस चौकीदार के भी टेंथ पास चाहिए डिज़ायरेबल में। तो आप देख सकते हो ड्यूटी ऑफ जो है एमटीएस चौकीदार की। उसके बाद जो है ग्रूम की आई है, उसमें भी आपको tenth pass must be convey with duty of groom. तो देख सकते हो दोस्तों, ऐसे आपको बार्बर में भी आपको टेंथ पास के साथ साथ डिज़ायरेबल में one year experience, equipment repair में भी आपको टेंथ पास के साथ साथ should be carry to all of, आप इसको आराम से जो आपकी पोस्ट के रिगार्डिंग है आप भर सकते हो दोस्तों। तो ये सब ऑर्डिनरी जो है आप देख सकते हो। एम टी एस मैसेंजर के भी टेंथ पास चाहिए दोस्तों, और लाइब्रेरी अटेंडेंट की भी आपको टेंथ पास चाहिए। आपके टेंथ में बस साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए दोस्तों। तो आप देख दोस्तों इस तरह के हिसाब से बढ़ इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन में जो आप देख सकते हो दोस्तों, जो कैंडिडेट जो अप्लाई करेंगे वो सिटीज़न ऑफ इंडिया के ही होने चाहिए दोस्तों, यानी ऑल ओवर इंडिया में आप जो जहाँ पर भी हो वहीं से आप इसे अप्लाई कर सकते हो दोस्तों ऑफलाइन। तो ये तो कुछ आप इसको रीड कर लेना दोस्तों। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि फ़ीमेल कैंडिडेट कौन कौन से सूटेबल नहीं है पोस्ट के लिए। जो फीमेल कैंडिडेट कैंडिडेट है वो कौन कौन सी पोस्ट अप्लाई नहीं कर सकते, तो यहाँ पर साफ साफ देख सकते हो दोस्तों, post which are not suitable for female candidate. तो यहाँ पर है M T driver, cook special, cook I T, boot maker, waiter, groom, G C ordinary, equipment repair, barber, bicycle repair and चौकीदार। ये जो है फीमेल कैंडिडेट नहीं अप्लाई कर सकते इस पोस्ट के लिए दोस्तों। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ दोस्तों कि एज लिमिट क्या होगी, फ़ीस कितनी लगेगी और फ़ोटोग्राफ तो कौन कौन से आपको कैसे क्या करना है फ़ोटोग्राफ में, और सर्कुलर डाटा और लास्ट डेट इसकी सबमिट के लिए। तो सबसे पहले एज लिमिट है अट्ठारह से सत्ताईस साल एमटी ड्राइवर और लैब अटेंडेंट के लिए सत्ताईस अट्ठारह सत्ताईस, और बाकी जो पोस्ट के लिए है अट्ठारह से पच्चीस साल होनी चाहिए दोस्तों। और S C S T candidate के लिए five year, O B C के लिए three year and for P P H candidate for ten year. तो आप देख सकते हो ये सब इसमें बोला गया है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ जो है उसके बाद फ़ीस की बात करते हैं, पचास रुपये आपको पोस्टल ऑर्डर लगेंगे, I P O Indian postal order पचास रुपये का आपको एक चिट आता है, पोस्टल आता है रुपीज़ में, वो आपको यहाँ पर लगाना पड़ेगा साथ में, जो सिर्फ जर्नल वाले हैं, बाकी के लिए नहीं है दोस्तों ये। दूसरा फ़ोटोग्राफ आपको one recently photograph size photograph चाहिए जो रिसेंटली होनी चाहिए दोस्तों। ऐसा है आपको सर्कुलर डाटा, तो आप देख सकते हो दोस्तों। एज लिमिट में आपको सब कुछ यहाँ देना होगा। लास्ट डेट जो है इसकी फोर्टी फाइव डे है, यानी कि ट्वेंटी बीस नवंबर से लेके आपको जो है तीन जनवरी तक इसको लास्ट डेट है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर साफ साफ लिखा है application will be accept of registration pass post, speed post भी दे सकते हो आप, या आप उसे नॉर्मल रजिस्ट्रेशन पोस्ट भी कर सकते हो दोस्तों। और पाँच रुपये की स्टैम्प लगेगा इसमें। और जो एनुअल होगा तो टू आपको सेल्फ एड्रेस एनुअल भी इसमें डालने पड़ेंगे, क्योंकि आपका एडमिट कार्ड आएगा तो वहाँ पर दो सेल्फ एड्रेस एनुअल भी चाहिए उसमें, उसमें पाँच रुपये का स्टैम्प भी चाहिए, दोनों में पाँच पाँच रुपये के। तो आप देख सो, आपको अगर पूरी वीडियो चाहिए ऑफलाइन फॉर्म कैसे भरा जाता है वो भी मैं बना दूंगा दोस्तों, वो भी आप देख लेना कि इसको कैसे भेजा जाता है, उसका पूरा मैं वीडियो बना दूंगा। तो अब बात अब जो दोस्तों सिलेबस की बात करते हैं, सिलेबस में आपको देख सकते हो दोस्तों जो रीजनिंग है, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग है, पच्चीस नंबर का आएगा दोस्तों, पच्चीस क्वेश्चन होंगे जो पच्चीस नंबर के आएंगे। और जनरल अवेयरनेस का आएगा पचास क्वेश्चन पचास नंबर के। और जनरल इंग्लिश आएगी आपको पचास क्वेश्चन पचास नंबर के। और न्यूमेरिकल जो आएगा, न्यूमेरिकल पच्चीस नंबर आएंगे, पच्चीस क्वेश्चन होंगे। तो ऐसे आपको डेढ़ सौ मार्क्स के आएंगे नंबर, दो घंटे का पेपर होगा। और पेपर आप इंग्लिश या हिंदी में दोनों में से किसी में भी दे सकते हो दोस्तों। तो आप जो है इसका जो है ये पढ़ लेना आपको, और इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा कि फॉर्म ऑफलाइन कैसे इसको फिल किया करते हैं और कैसे आप इसे भेजोगे। तो उसके बाद जब एनुअल पे आप सबसे ऊपर जो लिखोगे the application of the post of, जिसकी पोस्ट के लिए आप लिख रहे हो वो लिखना है कैपिटल लेटर में, साफ साफ लिखा है आपको। उसके बाद आपको इसके साइड में अगर कैटेगरी से कोई भी कैटेगरी है एस सी एस टी, तो आप उसके साइड में भी लिख सकते हो एनुअल पे। तो ये सब लिखने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत से जो है आप देख सकते हो यहाँ पर आप जो है रीड कर लेना दोस्तों, जो मेन मेन है मैंने आपको बता दिया है। अब बारी आती है दोस्तों फॉर्म की, तो फॉर्म भी मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि आपको फॉर्म ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फॉर्म मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके इस फॉर्म को फिल कर देना। तो सबसे पहले एक फॉर्म आपको दिख रहा है form of under tasking to be candidate, जो एक्स सर्विसमैन है वो ये कैटेगरी को जो भरेंगे, जो एक्स सर्विसमैन की कैटेगरी है वो प्लेस डेट और सिग्नेचर यहाँ पर कर देंगे, जो एक्स सर्विसमैन जो है तो वो तो ये एक्स सर्विसमैन वालों के लिए हो गया। अब जो दूसरा आता है वो है declaration of O B C candidate only, जो ओ बी सी कैंडिडेट है वो ये डिक्लेरेशन फॉर्म भरेंगे। तो यहाँ साफ साफ आपको मैं जूम करके दिखा देता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर आपको साफ अपना नाम, डॉटर मतलब फादर का नाम, आपका एड्रेस, सिटी, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, ये सब लिख के आपका कम्युनिटी डाल के इसको यहाँ पर जो है ओ बी सी कैंडिडेट जो है ये सिर्फ और सिर्फ वो भरेंगे। और जब बात आती है मेन फॉर्म की, जो है ये लिखा हुआ है ये है मेन फॉर्म दोस्तों, परफॉर्मेंस ऑफ एप्लीकेशन। तो ये जो है आपको पूरा फिल करना है दोस्तों। तो ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोस्तों आपको ये फॉर्म, और कैसे कैसे इसको फिल किया जाता है, साथ में आपको इसमें क्या क्या डॉक्यूमेंट भेजा जाएगा वो इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा मैं। तो क्या क्या आपको वहाँ डॉक्यूमेंट ऑफलाइन जो है डॉक्यूमेंट भेजोगे, कैसे अप्लाई करोगे, वो सब मैं बना दूंगा दोस्तों। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल दोस्तों। रेड बटन दबा के साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। मैं ऐसी लेटेस्ट वीडियो आपके लाता रहता हूँ दोस्तों। धन्यवाद।